हड़प्पा सभ्यता का मान्यता प्राप्त काल क्या है? आंसर है 2500 से 1750 ईसा पूर्व। सेकंड क्वेश्चन देखिए, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? आंसर है सुरकोटदा। थर्ड, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? कांस्य युग। फोर्थ, हड़प्पा सभ्यता किसके निवासी थे? शहरी, यानी कि शहर के निवासी थे। फिफ्थ, सिंधु सभ्यता के घर किससे बने होते थे? आंसर है ईंटों से। नेक्स्ट, सिंधु सभ्यता का पतनगर कौन सा था? आंसर है लोथल। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Harappa सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? आंसर है 1921 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता के हल से जोते गए साक्ष्य कहाँ मिले हैं? आंसर है कालीबंगा। नेक्स्ट, लोथल स्थान कहाँ पर स्थित है? आंसर है गुजरात में। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के मिट्टी के बर्तनों पर कौन सा रंग किया जाता था? आंसर है लाल। नेक्स्ट है, रोपड़ पंजाब में किस नदी के किनारे स्थित था? आंसर है सतलुज। नेक्स्ट है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? आंसर है लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता के निवासी किसमें विश्वास रखते थे? आंसर है मातृशक्ति में। तो चलिए नेक्स्ट पे, किस स्थान से पुजारी की मूर्ति प्राप्त हुई है? आंसर है हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी से नहीं मिले? आंसर है गाय। हड़प्पा सभ्यता की मोहरें अधिकतर किससे बनी हैं? आंसर है सेलखड़ी से। नेक्स्ट, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? आंसर है श्रेष्ठ और कुलीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग क्या है? आंसर है शून्य सूत्र। ऋग्वेद आर्यों का व्यवसाय क्या था? आंसर है पशुपालन, पशुओं को पालते थे वो। नेक्स्ट इज, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली क्या है? आंसर है सांख्य दर्शन। नेक्स्ट इज, शून्य सूत्र किस विषय से संबंधित है? आंसर है ज्यामिति। धर्मशास्त्र भू राजस्व की दर क्या है? आंसर है एक बटा छः। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, न्याय दर्शन को किसने प्रचारित किया? आंसर है गौतम ने। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, प्रारंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी थी? आंसर है सिंधु नदी फ्रेंड्स। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्या कहता है अगला क्वेश्चन? सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? आंसर है ऋग्वेद, जो कि सबसे प्राचीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस वेद का संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? सामवेद। सामवेद में आपको संगीत से संबंधित सारी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस काल में अछूत की अवधारणा उदय हुई? आंसर है धर्मशास्त्र काल। किस काल में अछूत की अवधारणा उदय हुई? धर्मशास्त्र काल। नेक्स्ट इज वैदिक युग की प्रचलित प्रणाली क्या थी? आंसर है गणतंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक युग की सॉरी प्रचलित प्रणाली क्या थी? गणतंत्र। नेक्स्ट है अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? पाणिनि। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? आंसर है दस मंडल। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्या कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन? आर्य भारत में कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से। कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसको मानते हैं? सरस्वती नदी को सबसे पवित्र माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, किस देवता की स्तुति में 250 सूक्तों की रचना की गई? इंद्र देवता की स्तुति में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था? तो कौन है? बीजी तिलक। प्राचीन विवाह सूक्त किसमें पाया जाता है? ऋग्वेद में। ऋग्वेद में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, पूर्ण पाषाण युग जीविका का मुख्य आधार क्या था? शिकार करना। क्या था? शिकार करना। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्या कहता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन? आइए, भारत में पुरा पाषाण कालीन औजारों की खोज किसने की थी? आंसर है रॉबर्ट ब्रूस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जिसने भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे जो लाल रंग का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर लें। ये नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, ये आपको जरा सा समझाने के लिए है कि सब्सक्राइब करिए, जो आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगा। और नीचे घंटी के निशान भी दिया गया है, उस पर आप जरूर क्लिक कीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन में? वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद किसका स्थान आता है? शतपथ ब्राह्मण का। किसका स्थान आता है? शतपथ ब्राह्मण का। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जीवन भर अविवाहित महिला को क्या कहा जाता है? आमाजू। क्या कहा जाता है? आमाजू। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरक संहिता पुस्तक किस विषय से संबंधित रखती है? चिकित्सा पर। किस पर संबंधित है? चिकित्सा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा क्या है? सांख्य। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे। अगले क्वेश्चन में दिया है, उपनिषद काल के राजा अश्वपति कहाँ के शासक थे? कैकेय के शासक। कहाँ के शासक थे? कैकेय के शासक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान की खुदाई से लोह धातु के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? अंतरजिखेड़ा। हमारा आंसर है अंतरजिखेड़ा। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्ण रूप से सामवेद को समर्पित है? नौवां मंडल, जिसमें आपको संगीत के बारे में बताया जाएगा।
पुराणों की संख्या कितनी है? अठारह पुराण है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में है, अस्तो मा सदगम्य किस वेद से लिया गया है? ऋग्वेद से। ऋग्वेद जो हमारा सबसे प्राचीन वेद है वहां से लिया गया है। प्रथम विधि निर्माता कौन है? मनु ऋषि जो हैं वो हमारे प्रथम विधि निर्माता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो आंसर है फ्रेंड्स दसवां मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ पर आकर बसे थे? पंजाब में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंद्र शब्द का प्रयोग किया गया है? पुरंद्र शब्द का प्रयोग किया गया है इंद्र देवता के लिए फ्रेंड्स। कौन सी फसल हड़प्पा के समय उत्पादित नहीं की जाती थी? वो है दाल। पक्की मिट्टी की बनी हुई हल की प्रतिकृति कहाँ से मिली है? बनवाली से। कहाँ से मिली है? बनवाली से। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत का भूगोल पुस्तक किसने लिखी थी? टॉलमी ने। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन में दिया है, ऋग्वेद के बाद का वेद कौन सा है? अथर्ववेद, जिसमें आपको टूने टोटके के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वेदों को समझने के लिए कितने वेदांगों की रचना हुई है? छह वेदांगों की। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता क्या कहलाई गई? वैदिक सभ्यता। क्या कहलाई गई? वैदिक सभ्यता। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। आर्यों की भाषा क्या थी? संस्कृत भाषा। क्या थी फ्रेंड्स? संस्कृत। अगला क्वेश्चन क्या है, आर्यों का प्रिय पशु कौन सा था? घोड़ा। हमारा आंसर क्या आएगा? घोड़ा। चलिए बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दस राज युद्ध का उल्लेख कौन से मंडल में है? सातवें मंडल में। सातवें मंडल में दशराज युद्ध का उल्लेख है। आर्यों का समाज किस प्रधान का था? पितृ प्रधान समाज। वहां पर पिता को ज्यादा महत्व दिया जाता था, तो पितृ प्रधान समाज। नेक्स्ट है, अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? इपिग्राफी। क्या कहलाता है? इपिग्राफी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? एरन अभिलेख से। अभिलेख का नाम है एरन। भारत में खोजा गया पहला शहर कौन सा था? हड़प्पा। क्या था फ्रेंड्स? हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने। किसने की थी? दयाराम साहनी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीनतम सिक्कों को क्या कहा जाता है? आहत सिक्के, क्योंकि उन्हें कूट कर बनाया जाता था इसीलिए उनका नाम आहत सिक्के। सबसे पहले भारतवर्ष का जिक्र किस अभिलेख में हुआ था? हाथी गुम्फा में।